दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि पैन के ढकन पर छेद होता है लेकिन कि आपको पता है कि इसका क्या काम है दरसल अक्सर आपने देखा होगा कि लिखते समय बच्चे पैन को ढकन की तरफ से चबाने लगते हैं और कभी-कभी गलती से ढकन पेट में ही चली जाती है और जान का कोई नुकसान नहीं होता है कुछ देर तक सांस चेद के जरीए बाहर जाती रहे और तब तक बच्चे को डॉक्तर के पास लेकर पहुंचा जा सक इसी वज़े से पैन के ढकन पर छेद होता है